सो हलो एबरिबेड़ी कैसे आप सबाई हो पच्छे होंगे मैं के पिसंत आप सभी का निव वीडियो में स्वागत करता हूं दोस्तों तो यह तश्वीरे देख सकते हो यह है गांधी नगर और गांधी नगर के शामने दोस्तों आपको बता दो कि फाउंडेशन बना के प्लर कलोनी और गांधी नगर के शामने का यह विव है गाईस और आपको बता दो दोस्तों देख सकतो सारे में ही आप लोगों को गाटर्स देखने के लिए मिलेंगे दोनों साइड में यह गाटर्स रखे गए हैं और कुछ नहीं करना आप इसमें जैसे जैसे आगे बढ़ते ज पहले जा रहे हैं इनकी हाट होती चली जा रही है लेकिन फांडेशन बना दिया था पहले ही पिलर के इस्टेक्टर पहले ही खड़ा कर लिए जा चुका था आ अब इसमें रिंग लगाए जाने रिंग लगा कर इसमें कॉंक्रीट वर दिया जाएगा रोसके बाद में इस पियर कैप बनाने का काम इस्टार्ट हो जाएगा दोस्तों जहां इस्टार्टिंग में जब यह एक्सप्रेस में इस्टार्ट होता है दोस्तों यह जो मतलब की elevated section है जहां से start होता है बांपर पियर कैप बनाए जा रहे हैं जैसा कि आप लोग ने मेरी पिछली वीडियो में देखा था दोस्तो देख सकतो है यह गांदी नगर की red light है और जैसे इस red light को cross करेंगे वैसे यह right hand पर आ जाएगा दोस्तो यह यहां से curve ले लेता है देखो यह इसने यह curve ले लिया दोस्तो राइट में को तस्वीरे देख सकते हो यह चमक रहे हैं पिलर आपको यह देख सकते हो सबका foundation बना लिया जा चुका है दोस्तो लेकिन मैं आने वाले time में आप लोगों को यहां का view दूँँगा बड़े अच्छी तरीके से और यही पर आपको तो नीचे तो बान गुजरते हैं यानि की आम जंता के लिए हैं और उपर इसमें रेलवे के लिए दोस्तो तो काफी पराना हो चुका है देड़ सो साल पराना है तो यह कभी भी खत्रा बन सकता है तो इसी के बगल में यह नया बरीज बनाये जारा दोस्तो तश्वीरे पहला रश्ता गोम जाता है दोस्तो साच्ट्री पार्क और यह आपका साद्रा के लिए आनि की बापसी लोट जाएगा और अगर हम यह लैप्ट में जाते तो देखो उसके बगल में यह नया बरीज बनाया जा रहा है दोस्तो और यह सन 2000 से बनाया जा रहा है लगा लो आपको बता दूए डैली दैरादून एक्सप्रेस वे इसको भी क्रोस करवाएगा इस रेड लाइन को दोस्तो और रेलवे लाइन को भी क्रोस करवाया जाएगा दोस्तो तो यहां से देख सकते हो हम यहां से लैप्ट हो जाएंगे कहां के लिए देखो इधर निकलेगा य प्रेस्ट ही है डेली देरादून एक्सप्रेस वे और यह साश्त्री पार्क के लिए हम मुड़ चुकें तो आप लोग को दिखाते कैं साश्त्री पार्क के अंदर कितना कुछ बर्क चल रहा है क्या क्या बर्क हो चुक्षा है वह आप लोग इस वीडियो में देखो और वीडियोस देखते रहो के पी संत के चैनल पर दोस्तों के पी संत लाता रहता आप लोगों के इंफोर्मेशन देता रहता है तो देख सकते हो यहां पर स्लोडाउन इसलिए देखने के लिए मिलेगा क्योंकि यह सिंगल रोड है एक रोड इस नोंने बंद करज़ दी गई है और उसी पर यह वायोडेक्ट बनाया जाएगा दोस्तों तो देख सकते हो यहां था यह साश्त्री पार्क के सारे पिलर का फाउंडेशन बना के पिलर का इस्ट्रेक्शर खड़ा कर दिया जा चुका है देख सकते हो आप लोग आप इसमें रिंग लगाए जाने और रिंग ल दोस्तों सो वाँख इन पाइवे आप यह के जो भी लेट हो रहा है वह पियर कैप बनाने में बनाने में अब कर दोस्तों विखらい और फ्लोरिंग करते रहो तो सावैं है यह सास्थ्री पार्क का नाजारा है यह साइड में जो बिल्ल state और इदर एक रूड इनों बिलकुल बंदकर दिया का अब यह बनवे खुला हुआ बनवे यह फंचे कर्व centers चमक राए गाई देख सकते हो और यहां से अगर हम राइट में जाते हैं बिरिज के लिए तो साधरा के लिए चले जाएंगे और अगर हम लेप्ट में जाते हैं तो कश्मीरी गेट आई एस बीटी के लिए लिकल जाएंगे दोस्तों तो यहां पर इंटर्चेंज बनाए जा बनाया जा रहा है आप फाउंडेशन आप बना लिया जाएगा और फाउंडेशन बना के फिलर के इस्टेक्चर खड़ा कर दिया जाएगा किस तरीके से फाउंडेशन बनाते आप लोग देख सकते हो तश्वीर हैं देखो आप लोग तो यह फाउंडेशन बनाने का काम चल की जाती है सपाई कर देने के बाद में दोस्तों फिर इसमें फाउंडेशन बनाया जाता है पिलर का इस्टेक्चर खड़ा कर दिया जाता है फिर उसमें रिंग लगाए जाते हैं रिंग लगाए जाने के बाद में देख सकते हैं यह हैं पिलर यह पाइल करके यह पांच हैं एक बीच में हैं और चार साइड़ों में हैं दोनों चार साइड़ों अब इने तोड़ने का काम चल रहा है और तोड़े जाएंगे फिर इनका सर्या लिकाला जाएगा फिर इनकी मिट्टी साब की जाएगे फिर इसमें फांडेशन बनाया जाएगा दोस्तों और फांडेशन नहीं कि आप लोगों अभी तक तो कर लेना नीचे है रेड कलर का बटन उसे प्रेस कर देना तुरंत बेल आइकन बजा देना चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा और ऐसे ही केपी संत आप लोगों के बीच में वीडियोस लाता रहता है और आप लोगों के इंफोर्मेशन देत यह जा रहता है दोस्तों और डेली धेरादून एकस प्रेस में बहुत तेजी साथ में बनाया जा रहा है दोस्तों जो इसकी डेड़ लाइन है दोस्तों बोहें 2014 में चाबिस में यह बनके आम जंता के लिए खुल दिया जाएगा इलेक्सें से पहले दोस्तों तो तस्वीर भी आप लोग को लिकलने के और बढ़ने की जगे नहीं मिलने वाली है मेरे प्यारे दोस्तों तो तश्वीर आप लोग देख सकते हो यह देखो यह अब इनको तोड़ा जा रहा है तोड़ने के बाद में फाउंडेशन बनाने के लिए इनका सर्या निकाला जा रहा है सर्या निकालने के बाद में इसमें जाल बिचाया जाएगा जाल बिचाया जाएगा यानि कि फाउंडेशन बनाया जाएगा और फाउंडेशन बाई साब बहुत मजबूती के साथ में बनाया जाता है आपको क्या ही बताएं दोस्तों आप लोगों ने मेरी पिछली वीडियोस देखे होंगे और नहीं देखे हैं तो माई बेटन में लिंक देदूँ आप सभी को आप लोग जाकर देख लेना देख सकते वो जैसी भी खड़ी होई है इसकी मिट्टी निकाली गई है मिट्टी निकाल देने के बाद में जितने भी ये पिलर आप लोगो दिखाई दे रहे हैं ये तोड़े जाएंगे इनकी अंदर से शरिया निकाला जाएगा और शरिया निकालने के बाद में फिर इसको मिट्टी को लेविल किया जाएगा मिट्टी को लेविल किलने के बाद में दोस्तो फिर इश्पैं फांडेशन बना दिया जाएगा तो देख सकते हैं यह साधरा के लिए चला जाता है और इधर की साइड में देख सकते हैं कस्मीरी गेट के लिए चला जाता है आइट बीटी को क्रोस करेंगे वैसे ही खजूरी पुष्टा स्टार्ट हो जाएगा और जो नजारा भी देख रहे हो इस साइड में यह है दोस्तो साश्त्री पार्क का नजारा और जैसे हम बिरिज को क्रोस करेंगे वैसे ही आप लोग को देखने के लिए मिलेगा खजूरी पुष्टा स् के पी संत आप लोग के बीच में दोस्तों किस तरीके से अपडेट्स लाता रहता है देता रहता है आप लोग को लेकिन आप हो कि हमारे वीडियोस को देखते ही नहीं हो यार बेजते ही नहीं हो कहीं जादस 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 बेजा करो बैया जादस जादस इतनी मेहनत करता हू मैं आप लोग के बीच में बताओ ग्राउंड लेविल पर जा जाकर मैं वीडियो सूट करता हूँ धूल मिट्टी जाम जूम दुनिया भरका पता नहीं क्या-क्या लफड़ा वाजी होता है और आप लोग भाईया थोड़ी सी रहम करो मेरे पर तो जादे से जादा लाइक से करो जादे से जादे दोस्तों कमेंट करके बताओ हमारी वीडियो जादे सेयर कर दिया करो बहया चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो नीचे रेड कलर का बटन उससे प्रेश कर दो तुरनत बेल आइकन बजा दो चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा और ऐसे ही वी यह मैन हाईवे के पिलर है तच्वीर आप लोग देख सकते हो मैं ऐसे ही ग्राउंड रेविल पर जाकर आप लोग के इंफोर्मेशन देता रहता हूं और आप लोग को बताता रहता हूं दोस्तों जहां भी जो भी प्रोब्लम होती है आप लोग कमेंट करके बता दिया करो ऐ यहां पर यह गाटर्स बनाए जा रहे हैं देखो अब यहां से जब हम साश्त्री पार्क से आएंगे और हमें जाना है दहरादून के लिए दोस्तों ठीक है ना तो ऐसे यह गोम जाएगा इस तरीके से देखो जैसे यह गोम रहा है ना यहां पर यह पिलर बनाए हुए है और यह पिलर बन चुका इंटरचेंज का और यह ऐसे गोम जाएगा खजूरी पुष्टा की साइड में दोस्तों ऐसे देखो यह गोम जाएगा और यह चड़ जाएगा उपर यानि कि खजूरी पुष्टा होते हुए और यह निकल जाए तो चलिए मिलता है नेक्ट वीड आए जय हिंद जय भारत